हलो दोस्तों वेल्कम बैक टो मैं यूटूब चैनल कीप गूड नॉलेच सबसे पहले आपको गुगल में आना होगा वहां पर आपको सर्च करना है कर आपको पहला लिंक होगा पुलिस क्लिरिंस सर्विस का तो आपको उसके बाद आपको इस तरह का इंटरफेस आएगा राइट-hand side में पूरी information दिये गई है पहले आपको रजिस्टर करना है फिर login करना है फिर application का form भरना है उसके बाद payment करना है और उसके बाद local police station से इसे verify करवाना है और चलिए उसके बाद registration पर क्लिक करता है क्लिक करने के बाद ऐसा इंटरफेस आएगा जहां पर आपको कुछ बेसिक इन्फरमेशन देनी है आपको यूजर नेम पासवर्ट सेट करने के लिए पहले आपको लॉग इन करना होता है उसके लिए आपको रजिस्टेशन करना होता है यूजर नेम पासवर्ट बनाने के ल सब्सक्राइब करेंगे तो आपके लिए काफी बैटर रहेगा उसके बाद नीचे दिया गया वाट इस दा फर्स नंबर अमॉंग फॉलोविंग ऐसा कुशन आएगा तीनों में से एक अंसर सलेक करना है राइट वाला और आगे प्रसेस करना है जैसे आप समीट करेंगे आप अब करेंगे तो तो आपको अपको फासफबट से żeby उसके बाद आपको दुबार से हूँम पेज में आना है हूंपेज में आने के बाद आपको अपना मॉबाइल न मर देना है और आपका जो distribute अब अबिच्छस आपने सेट किया हुआ है वह आपको देना है और झो capture साभि पहले पहले इंटर करना है, लॉग इन करना है, ऐसा इंटरफेस आएगा आपके सामने, आपको सारी इंफोर्मेशन देनी है आपकी, आपको ये पेज में आने के बाद, लेफ्ट एंट साइड में सेकेंड आप्शन सर्वीसेस का दिया है, वहाँ पे क्लिक करेंगे तो पहला आइडी प्रूफ, एड्रेस प्रूफ, कमबल सरी डॉक्यमेंट, तो ये डॉक्यमेंट का अरेजमेंट है, तो आप अपलाई कीजेगा, यहाँ पे नेक्स का ओप्शन दिया है, नेक्स पे क्लिक कीजे, लेफ्ट एंट साइड में नीचे की तरफ, जैसे आप क्लिक करते है तो ये काफी information आपकी यहाँ पूचेगा, आपका पूरा information, आपका नाम, आपका address, आपका date of birth, last 10 year में आप कहां कहां रहे चुके है, करन में कहां काम करते है, काफी चीज़े पूची जाएगी, आपका ये 5-6 मिनिट आपका ये ले लेगा, आपका information यहाँ देने के लिए, तो ये सारी information आप यहाँ पर fill up कीजेगा, उसके बाद general information में पूचा रहेगा आपका, आपका भी arrest हुए है, और कभी politics में आपका involvement रहा है, और तिसरा option आपके against में कोई criminal case है, तो ये information दी जाएगी, और नीचे की तरफ कोई भी आपके location में, आपके भाई का, या फिर आप की रिष्टा का, या फिर आपके किसी दोस का, आपको reference number देना है, आपके accordingly, कोई भी दो लोगों का, जिसको आप पैचानते है, जो आपको पैचानता है, वो देने के बाद आप next पे click कीजेगा, आपको police station select करना है, नियर बाय आपका जो रहेगा, जहां पर आपको police verification confirm होता है, तो वहाँ पर आप दे दीजेगा, और नेचे आपका location दीजेगा, और उसके बास save कीजेगा, वहाँ पर payment का एक option आएगा, आपको payment करना होता है, तो अगर वहाँ पर option नहीं आता है, left hand side में pay fee option दियागा, वहाँ पर click करेंगे तो वहाँ पर option आएगा, तो multiple option है payment के लि होगा, वहाँ सारी information आपके सामने आजाएगी, और status pending में शोर करेगा, तो आपका local police station में verify होगा, उसका भी pending में बता रहे हैं, जैसे वह अपरूब होता है, तो वहाँ से पासवन होगे, वह commissioner के office में जाता है, उसके बाद महाँ से अपरूबल होने के बाद, ये दोनों का अपरूबल होने के बाद, आपको यहीं पे जो है, आपका एक option आजाएगा, आपका character certificate का, लेकिन उसके लिए आपका wait करना है 15 days, now you have to wait for 15 days for approval, तो in case 15 days में भी अपरूबल नहीं आता है, किसी कारण, तो अपनी IRS police shocking में जहां पे आपने दिया वहाँ पे visit करके, इसकी inquiry कर सक सकते है, तो यह काफी effective option है, आप यहां से try कर सकते है, ठीक है, इसके एलावा अगर आपको कोई problem होती है, तो you can mention on comment section, तो उसके accordingly मैं आपको इसका answer करूँगा, I hope यह वीडियो आपको पसंद आया होगा, if you like this video, please आप इसे share कीजी और मेरा channel subscribe कीजीए, अभी के लिए thank you so much, have a good day.